यह रोलेः फिल की बॉलेट 350, यह रोलेः फिल में अगर सस्ती कर सकते हैं तो बॉलेट 350 आपको मिल जाती है, लेकिन इसमें भी आपको तीन से चार वेरेंड मिल जाता है, जिसमें आपको इस में ब्लेक गोल्ड देने वाले हैं हमाई साथ इस वीडियों बने रहेगा इसके रावा अगर आप डेवरियां उत्तर बड़े से बिलॉंग कर रहे होंगे अगर आप रॉलेंड फिल्ड का को भी मोटर साइकल करने के लिए सोचे होंगे तो सुप्रीम मोटर्स रॉलेंड फिल्ड पे संपर कर सक करते हैं आइस वीडियों बात के लेते हैं बुलेट 350 का अगर आप बुलेट लवर हैं तो ऐसे में यह कलर भी आपको पसंद आ सकती है स्टेंडर कलर ब्लेक कलर है और सबसे पहली स्टार्ट करेंगे इसके फ्रेंड में आपको राउंसिप का यहां पे हेड्लेम सेक्शन मि मिल जाती है इसके लाओ यहां पे ऊपर दगेगे हेड के पास आपको ट्वीन पालेट लेम मिल जाता है जो कि आपको बल्ब के साथ यह मिल जाता है है लोजन के साथ मिल जाएगी इसके लाओ फ्रांट फेंडर आपको गलॉसी फिनिस के साथ मिल जाती है यहां पर मेटल के दिए गया है अगर साइड के लुक के बात करें तो यहां पर इसका साइड से ओवर आल यहां पर लोग दे सकते हैं इसमें आपको सिंगल पिसकी सीट मिल जाती है और इसकी सीट की कोशिनिंग दे सकते हैं काफी कमफडेवल है पीशेक साइड आपको यहां पर ग्रेवेल मिल जाता है इसके लावा यहां पर देखेंगे साइड से तो साइड में भी आपको बॉलेट 350 का 3-D में यहां लोगो मिल जाता है खुछ ऐसे अपको ग्राफिक से मिल जागी गोल्डें करर्ब के साथ इंतने आपको ख्रोम फिल जाती है बाकि आपको आपको साइड सेंड यह भी आपको ख्रोम के मिल जाएंगे जो इसकी गेर लिवर से यह दे सकते हैं फूट पोजिशन, फूट पैक्स में आपके देख सकते हैं, साड़ी गाट साइड मिल जाता है, और पीछे के साइड आप देखेंगे, तो इसमें भी इंडिकेटर के पीछे आपको प्रोम फिनिस मिल जाता है, जिसे की काफी प्रेमियम लुक देती है, वह इसके रियर से भी साइड प्रेम लुको, यह चीज यहां पर सेम मिल जाती है, लेकिन है अपके देखेंगे तो एग्जोस्ट आपको यहां पर एक्षाउस्ट साथ मिल जाता है, यहां पर यहां पर इसका प्रेक लिवरस दे सकते हैं, बाकि इसमें जो यह गाट देखना है, यहां अलग से ल के तोर पर लगवाना पड़ेगा इंजन प्रोटेक्शन के लिए आपको बुलेट 350 इस लुक के साथ मिल जाती है तो जिन लोग को बुलेट पसंद आता है बुलेट 350 पसंद आती है उनको यह ब्लेक रर जरूर पसंद आ सकती है बाके इसमें जो इंजन लगा हुआ है इसमें में जब नया model company launch किया आपको कि कि स्टैटर यह भाटा दियाता इस model में यहाँ पर आपको की श्टैर देखनी को नहीं मिलेगा इसके लावा suspension setup भी बात करें तो इसमें आपको front के side telescopic suspension मिल जाता है और here के side आपको twin tube emission sub observer six step adjuster suspension मिल जाता है 6 step तक अब adjust करवा सकते हैं वह इसका tire size है वह आप देख सकते हैं front के side आपको यहापे 100 by 90 का 90 minutes के आपके tire मिल जाते हैं spoke wheel दिये गया है और इसके front में आपको 380 mm का disc brake भी मिल जाता है by brake यहाँ पे calipers भी लगे हुए है rear के side अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको 120 वा 80 का 18 inch के आपके tire दिये गया है और rear के side भी आपको यहाँ पर disc brake मिल जाता है हालागि base model लेंगे तो आपको drum brake मिलेगा बाकि इसमें features की बात करें features कुन-कुन से मिल जाते हैं तो सबसे पहले इसके front से start करते हैं यहाँ पर आपको hellosan headlamp setup मिलेगा बाकि इसमें आपको hellosan headlamp setup भी मिल जाएगा इसके दूसरे features की करबात तो यहाँ पर आप दे सकते हैं इसमें आपको digital analog meter console मिल जाता है जहाँ पर analog में आपको speed की जनकारी मिल जाती है यहाँ पर neutral और यहाँ पर कुछ indicator lights मिल जाता है ABS की light दी गई है इसके लाब आपके engine low fuel indicator यहाँ पर दिया गया है और यहाँ पर देखेंगे तो इसमें आपको यहाँ पर यहाँ पर दिया गया है इसके लाब इसमें आपको USB charging socket मिल जाएगा जो कि यहाँ पर हैंडल बार पर दिया गया है यहाँ से आप क्या कर सकते हैं आपने smartphone को चार्ज कर सकते हैं तो यह भी features में दिया गया है switches के गरबात तरी तो यहाँ पर लेफ्ट अर्बार पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको passing switch, headlamp, high and low and switch एक इम दिया गया है इसके लाब यहाँ पर indicator का बटन मिल जाता है और इसके जो indicators है वो आप दे सकते हैं कुछ ऐसा मिल जाता है निचे के साइड आपको यहाँ पर हॉन मिल जाता है तो हॉन सुन लेते हैं इसका इसमें आपको काफी loud हॉन सुन देक मिल जागी दूसरे साइड अब देखेंगे तो यहाँ पर इंजन के switch और start button एक ही मिल जाता है और यहाँ पर आपको हाजाड का फीचर मिल जाता है यानि कि जब इसको अन करेंगे तो इसके चारो जो indicators है फ्रेंड का हो या फिर यह का वो ओन हो जाते हैं तो हाजाड का ब्रैंडिंग भी दी गई है दो की आपको इसमें मिल जाएगा तो इनिसली स्टेज में इसका sound सुसकते हैं बागे इसमें थोड़ा सा रेस लेते हैं इसका आपको exhaust कैसा लगा यह आप कमेंड बॉक्स में बता सकते हैं बागी इसके ग्राउंड क्लियंस के अगर बात करें तो यहां पर आपको 170 mm तर इसकी ग्राउंड क्लियंस मिल जाती है स्टेंडर मॉडल में 10 mm और भी कम आपको ग्राउंड क्लियंस मिलेगी इसकी जो सीट है वह आपको 805 mm मिल जाती है यहां पर थर्टी निटर के साथ मिल जागी बाकि जो इसका वेट है 195 kg तक है बाकि सीट पेपर बैटके आपको दिखायते हैं कि इसको चलाने के लिए आप मुझे चलाने में कोई दिकत नहीं होगी तो यहां पर देख सकते हैं इधर का पर दूसरे साइड भी आप देख सकते हैं कैसे मेरा पर यहां पर नीचे आ जा रहा है अगर आपकी हाइट मेरे से थोड़ी से छोटी भी है तो भी यहां पर चलाने में आपको दिकत नहीं थोड़ी से लंबेगर आपको जर नहीं करनी है तो भी आपको ठाकावट नहीं होगी तो सीटिंग पोचर आप दे सकते हैं बाकी मन्यापको आप बता दिया कि आपकी हाइट कितना होना चाहिए चलाने के लिए अगर आप देवरियां से ब्लॉंग कर रहा होंगे तो आप सब्सक्राइब को गरता है इसके सब्सक्राइब को साथ चौशा में पारके सुप्रियम होना तर परहई से व्लॉंग कर रहा होंगे तो आप कॉल का सकते हैं और आपको पर्चेस करना होगा क्योंकि जो अंडो प्राइज है थोड़ा सा कम या ज्यादा होता रहता है और अलग-अलग डिस्टिक में अलग-अलग प्राइजिंग भी होती है इसलिए अंडो प्राइज आप सोरूम अपने नजदिकी सोरूम पर आप जाके पता कर सकते हैं जिस भी सहर या फीर कस्वे से आप बिलॉंग कर रहे होंगे वागे इस वीडियो में इसी जतनी भी जनकारी थी मैंने आपको यहां पर दे दिया है फिर भी आपके मन में कोई कोर्शन रहे गया हूँ तो कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हैं और ऐ लोग निकल गया है उन लोग को कावी पसंद आती है तो बुलेट 350 आपको कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में जब बताएगा इसके लोग आप क्लासिक 350 के उपर डीटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके उपर मैंने रिवीव वीडियो बना है वो भी जाके आप इंफर्मेटिव लगी होगी ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिए थैंक्यों प्रेंस थैंक्स अर्वाचिंग